नमस्कार दोस्तों। दोस्तों हाल ही में इसराइल के जो एम्बेसडर हैं इंडिया में, उन्होंने ये कहा है कि भारत एक ऐसा देश है जिसने अतीत में और वर्तमान में भी हमारी तरह आतंकवाद को झेल रहा है। हम दोनों ही एक दूसरे की स्थिति को बेहतर तरीके से समझते हैं, इसलिए भारत को हमास को एक आतंकवादी संगठन घोषित करना चाहिए। इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, मैं बताना चाहता हूं कि इसराइल के साथ साथ यूएस, यूके, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और यूरोपियन यूनियन ने पहले से ही हमास को एक आतंकवादी संगठन घोषित करके रखा है। दोस्तों बात करें भारत की, तो क्या भारत भी वेस्टर्न एलाइज की तरह हमास को एक आतंकवादी संगठन घोषित करेगा? देखिए, हर एक देश अपने कानून के हिसाब से किसी ग्रुप या इंडिविजुअल को आतंकवादी घोषित करता है और एक डेजिग्नेटेड टेररिस्ट ग्रुप के लिस्ट में उसको डालता है। और ये यूएस, यूके, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और यूरोपियन यूनियन सभी ने अपनी अपनी एक वेबसाइट बनाई हुई है जिसमें वो जिन जिन ग्रुप्स को आतंकवादी संगठन मानती है उनके नाम लिखे हुए हैं और इन सबकी लिस्ट में हमास शामिल है। मगर भारत ने जिन आतंकवादी संगठनों की लिस्ट बनाई है उसमें हमास शामिल नहीं है और इसका एक बहुत बड़ा रीज़न ये है कि जैसे कि मैंने आपसे पहले भी कहा कि हर एक देश अपने अपने कानून के हिसाब से किसी ग्रुप या इंडिविजुअल को आतंकवादी घोषित करता है, तो इस केस में भारत का यूएपीए का कानून है जिसमें भारत टेरर ग्रुप्स को लिस्ट में ऐड करता है। ये कानून कहता क्या है वो आपको पहले समझना होगा। यूएपीए यानी अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट, ये एक एंटी टेररिज्म लॉ है जिसको 1967 में लाया गया था। इस कानून के तहत भारत सरकार किसी इंडिविजुअल या ग्रुप को जो आतंकवादी गतिविधियों में शामिल है या फिर आतंकवाद का समर्थन भी करता है, जो भारत की संप्रभुता और अखंडता को नुकसान पहुंचाना चाहता है, उसको आतंकवादी संगठन घोषित करती है। मगर इस कानून के तहत टेररिस्ट ग्रुप्स की लिस्टिंग में उनको ही डाला जाता है जो सिर्फ इंडियन टेरिटरीज के अंदर, जहां तक इंडियन लॉस एप्लीकेबल है, यहां पर किसी भी तरह का टेरर ऑपरेशन, फंडिंग या रिक्रूटमेंट करे तो ही इनको इस टेररिस्ट ग्रुप की लिस्टिंग में डाला जाता है। फॉर एग्जाम्पल जैश ए मोहम्मद, लश्कर ए तैयबा, ये कुछ पाकिस्तान बेस्ड टेरर ग्रुप्स हैं जिन्होंने पास्ट में इंडियन टेरिटरी में आतंकी हमले किए हैं, तो भारत ने इनको अपनी लिस्ट में डाला हुआ है। मगर हमास के साथ हमारी ऐसी कोई हिस्ट्री नहीं है जिसके कारण हमास हमारी लिस्ट में शामिल नहीं है। और देखिए, यहाँ पर सवाल ये नहीं है कि क्या भारत हमास को एक टेररिस्ट ग्रुप डिक्लेयर करेगा कि नहीं करेगा।
सवाल यहाँ पर यह है कि क्या दुनिया हमास और पैलेस्टीनियंस में फंडामेंटल डिफरेंस समझ पा रही है? अगर समझ पा रही है तो अरब और बाकी सभी इस्लामिक देशों में हमास और पैलेस्टीनियंस को लेकर इतनी hypocrisy क्यों है? अभी हाल ही में यूनाइटेड नेशंस के जनरल असेंबली में जॉर्डन देश ने गाजा ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस को लेकर एक रेजोल्यूशन पेश किया, जिसमें जॉर्डन के डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर और फॉरेन मिनिस्टर आयमान सफादी ने कहा कि पैलेस्टीनियंस की सेफ्टी, वेल बीइंग और ह्यूमेन ट्रीटमेंट के लिए सभी अरब नेशंस के बिहाफ पर यह रेजोल्यूशन गाजा में कंप्लीट सीज फायर और अनहिंडर्ड ह्यूमैनिटेरियन एक्सेस की डिमांड करता है। दोस्तों, आयमान सफादी ने आखिर में क्या कहा, मैं आपको पढ़कर सुनाता हूं। Addressing the UNGA on Thursday, Safadi said, Let the passing of the draft resolution be a message to Palestinians suffering the inferno of this Israeli war on them. Let it be a message that the international community sees them, feel their pain and believes that Palestinian lives matter too. दोस्तों, हैरानी की बात यह है कि इस पूरे रेजोल्यूशन में कहीं भी हमास के बारे में एक शब्द भी नहीं लिखा हुआ है। हमास ने ये वॉर शुरू की थी, मगर इस पूरे रेजोल्यूशन में कहीं भी हमास का नाम तक मेंशन नहीं है। मगर फाइनली इस रेजोल्यूशन को वोटिंग के माध्यम से UN जनरल असेंबली में स्वीकार कर लिया जाता है। 120 देशों ने इस रेजोल्यूशन को यस वोट किया कि हाँ बिल्कुल गाजा में सीज फायर होना चाहिए, ह्यूमैनिटेरियन एक्सेस होना चाहिए। 14 देशों ने इसे नो वोट किया कि हाँ जो हो रहा है वो होने दो। 45 देशों ने इस रेजोल्यूशन को वोट ही नहीं दिया, ना यस बोला और ना नो बोला, सीधे इस वोटिंग से एब्सटेन किया। इन 45 देशों में हमारे भारत के साथ साथ Australia, Germany, Canada, Japan, Ukraine और यूके भी शामिल है। And I think this is the best decision, क्योंकि ये रेजोल्यूशन ही गलत था। अगर आप यस वोट करोगे तो ऐसा लगेगा कि इसराइल ने गलत किया है, हमास जो कर रहा है वो सही है, क्योंकि इस पूरे रेजोल्यूशन में कहीं भी हमास को कंडेम किया ही नहीं गया, तो इस रेजोल्यूशन को सपोर्ट करना बनता ही नहीं था। और अगर आप इस रेजोल्यूशन के अगेंस्ट वोट करते हो तो जैसी इमेजेस और वीडियोस सामने आ रही है सिविलियन कैजुअल्टीज की, ऐसा लगेगा कि हम उसके सपोर्ट में हैं। और जो वेस्ट एशियन और अरब कंट्रीज हैं ये भारत को कहेंगे कि मतलब क्या क्या चाहते हैं आप, जो हो रहा है उसको होने दे, लोगों को मरने दे। तो भारत ने इस रेजोल्यूशन को वोट ही नहीं दिया, क्योंकि ये रेजोल्यूशन ही विचित्र था। और आप में से कई लोगों को शायद यहाँ पर इंडिया की पोजीशन इररेस्पॉन्सिबल लगे कि हम बिना कुछ कहे ही आ गए, हमने अपना स्टांस नहीं रखा।
लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। देखिए, शुरुआत किसने की थी? हमास ने ना। तो एक ऐसे रेजोल्यूशन में जहां एक लाइन बार बार रिपीट की जा रही है, इजराइल्स वॉर अगेंस्ट गाजा, जो कि गलत है, इजराइल्स वॉर अगेंस्ट हमास, ये लाइन मेंशन्ड होनी चाहिए थी इस रेजोल्यूशन में। दोस्तों, मैं आपको इन अरब देशों की hypocrisy के बारे में बताता हूँ। अभी कुछ दिन पहले यूएस प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट हैं निकी हैली, इन्होंने सभी इस्लामिक कंट्रीज़ के सामने एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट रखा। उन्होंने सभी इस्लामिक कंट्रीज से एक सवाल पूछा कि जब गाज़ा में पैलेस्टीनियन सिविलियंस के साथ आप सभी की इतनी सिंपैथी है, आप उनको इतना सपोर्ट करते हो, इसराइल उनके ऊपर इतना जुल्म ढा रहा है, इसराइल और हमास के बीच हो रहे युद्ध में गाज़ा के सिविलियंस को अपना घर बार छोड़कर रेफ्यूजी कैंप्स में रहना पड़ रहा है, तो ऐसे समय में इस्लामिक कंट्रीज़ के दरवाजे उनके लिए क्यों नहीं खुल रहे? कहाँ गए सभी अरब कंट्रीज़? कहाँ है कतर? कहाँ है लेबनान? कहाँ है इजिप्ट? हम इजिप्ट को हर साल बिलियन डॉलर्स देते हैं, वो क्यों नहीं पैलेस्टीनियंस को अपने देश में शरण दे रहे? वो क्यों नहीं पैलेस्टीनियंस से बात कर रहे? दोस्तों, इन अरब कंट्रीज का अपना एक अलग ही hypocrisy लेवल है। सात अक्टूबर से जब से ये कॉन्फ्लिक्ट शुरू हुआ है, तब से 2.3 मिलियन पैलेस्टीनियंस गाजा में रेफ्यूजी की तरह जीवन जी रहे हैं। मगर इनके जो दो सबसे बड़े सिंपैथाइजर्स हैं, इजिप्ट जो गाज़ा से बॉर्डर शेयर करता है और दूसरा जॉर्डन जो वेस्ट बैंक से बॉर्डर शेयर करता है, इन दोनों ने वार्निंग दे रखी है कि भाई पैलेस्टीनियंस को हमारे गले मत चढ़ाओ, हम अपनी ज़मीन पर इनको जगह नहीं दे सकते, हम एक भी फ़िलिस्तीनी को इजिप्ट में माइग्रेट नहीं होने देंगे। जॉर्डन के राजा अब्दुल्ला the second ने भी ये कह दिया है कि हम इन रेफ्यूजीज़ को जॉर्डन में नहीं रखेंगे। दोस्तों, इन अरब कंट्रीज़ को दो बातों का डर है। पहला ये कि देखिए, जब 1948 में इसराइल को इंडिपेंडेंस मिली और Israel the state of Israel बना, तब करीब सात लाख पैलेस्टीनियंस को बेदखल और विस्थापित कर दिया गया। फिर जिसको जिस अरब कंट्री में शरण मिली वो उस कंट्री में चला गया, मगर मोस्टली जॉर्डन में घुसे थे। और उस इवेंट को पैलेस्टीनियन लोग अरबिक में नकबा कहते हैं, जिसका मतलब है कैटास्ट्रॉफी, और यही इस संघर्ष का कारण है। तो जब 1948 की लड़ाई खत्म हुई तब इजरायल ने रेफ्यूजीज को इजरायल में वापस लेने से मना कर दिया, क्योंकि इजरायल इस चीज़ को अपनी ज्यूविश मेजॉरिटी के लिए खतरा मानता था, जो वो आज भी मानता है। फिर 1967 में जब छः दिन का अरब इजरायली वॉर हुआ, तब इजरायल ने वेस्ट बैंक और गाजा स्ट्रिप को सीज कर दिया। उस समय भी तीन लाख के करीब पैलेस्टीनियंस जॉर्डन में घुस गए थे। तो अब जॉर्डन, इजिप्ट, कतर, इन सभी अरब देशों को इस बात का डर है कि कहीं वही पहले वाली सिचुएशन फिर से रिपीट ना हो जाए और फिर से एक भारी तादाद में पैलेस्टीनियन रेफ्यूजी पॉपुलेशन उनके देश में आकर बस ना जाए। और दूसरा सबसे बड़ा बर्निंग इशू है हमास।
सभी अरब कंट्रीज में अंदर ही अंदर ये डर है कि अगर गाजा से मास एक्सोडस हुआ तो इससे हमास और दूसरे पैलेस्टीनियन मिलिटेंट्स जो हैं वो आम सिविलियंस की भेष में उनके देश में घुस जाएंगे। तो खुलकर कहो ना गुरु कि तुम मानते हो कि हमास आतंकी है, टेररिस्ट है। तुमको डर है कि अगर इन पैलेस्टीनियन रेफ्यूजीज को हमने अपने देश में शरण दे दी तो कल को कोई हमास आतंकी हमारे रसोई घर में बैठा होगा। तो मैं ये समझ नहीं पा रहा हूं कि क्या विडंबना है इन अरब कंट्रीज के अंदर कि जानते हुए भी कि ये हमास, हिजबुल्लाह ये सभी इस पूरे रीजन में आतंक फैला रहे हैं, फिर भी ये इन ग्रुप्स को as a terrorist organisation declare नहीं करते। और आप एक ऐसा रेजोल्यूशन लेकर आते हो जिसमें हमास को कंडेम ही नहीं किया जाता है। तो इन सभी अरब कंट्रीज को चाहिए कि वो सबसे पहले हमास, हिजबुल्लाह इनको टेररिस्ट ग्रुप डिक्लेयर करे और अगर UN जनरल असेंबली में कोई फर्दर रेजोल्यूशन लाया जाए गाजा को लेकर तो उसमें हमास और पैलेस्टीनियंस के बीच एक क्लियर फंडामेंटल डिफरेंस दिखना चाहिए। एंड फाइनली इस इशू को लेकर आप कमेंट्स में अपने ओपिनियंस लिखिए। I wish you all a very good health. जय हिंद।